Hello everyone, welcome. Now we will study the subject dark room of DRT part first. जैसा कि लास्ट लेक्चर में हमने डार्क रूम के अंदर एक नया टॉपिक डिस्कस किया था और जिसको एक ही लेक्चर के अंदर हमने कंप्लीट कर दिया था। फिल्म स्टोरेज के बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया था। हमने डिटेल में डिस्कस किया था वहाँ पे कि किस तरीके से फिल्म को स्टोर करके हम अपने रेडियोग्राफ की इमेज क्वालिटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं और उसकी स्टेबिलिटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अपने मेन दो टॉपिक थे, storage of processed and unprocessed films. Processed means exposed film जो आपकी प्रोसेस हो चुकी है, हम उनका स्टोरेज कैसे करेंगे, और जो अनएक्सपोज्ड फिल्म्स है दैट मीन्स अनप्रोसेस्ड जो फिल्म्स है उनका अपन स्टोरेज कैसे करेंगे। ठीक है, आज का अपना टॉपिक है latent image and view box. वैसे आपका नाम तो सुना हुआ होगा Latent image का तो अच्छे से, बिकॉज जो अपना टॉपिक था मैनुअल फिल्म प्रोसेसिंग और ऑटोमेटिक फिल्म प्रोसेसिंग, इसके अंदर हमने बहुत बार डिस्कस किया था कि हम प्रोसेस के थ्रू Latent image, जो आपकी Latent image होती है उसको विजिबल इमेज के अंदर कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, और हमने वहाँ पे Latent image भी समझा था कि Latent image क्या होता है। View Box आप लोगों के लिए एक नया वर्ड हो सकता है यहाँ पे, but according to me latent image नया वर्ड नहीं है। फिल्म प्रोसेसिंग के अंदर हमने इसके बारे में अच्छे से समझा भी है, पढ़ा भी है, बस केवल लिखा नहीं था। आज हम Latent image के बारे में दोबारा से डिटेल के अंदर समझेंगे, ठीक है, और साथ-साथ में इसके नोट्स भी लिखेंगे। ठीक है, लेटेंट का सबसे पहले अपन यहाँ पे जो आपके लेटेंट है उस वर्ड का मीनिंग निकालते हैं अपन कि लेटेंट क्या होता है। लेटेंट का मतलब होता है छुपा हुआ। ठीक है, छुपा हुआ। यहाँ पे अब छुपा हुआ किस लिए यूज़ किया गया है, दैट मीन्स कि एक्सरे फिल्म की वह इमेज या फिर कोई भी फोटोग्राफिक मटेरियल के ऊपर वो इमेज जो अपने को दिखाई नहीं दे रही है या फिर छुपी हुई है, दैट मीन्स कि कोई भी फोटोग्राफिक मटेरियल उसके ऊपर इमेज बन तो गई है बट आपको वो शो नहीं हो रही है, उसको आपको देखने के लिए कुछ ना कुछ प्रोसेस करनी पड़ेगी। ठीक है, तो वो जो इमेज है वो Latent image कहलाती है। अपन नॉर्मल वे के अंदर बात कर सकते हैं यहाँ पे, बट अपना जो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट है उसमें क्या होता है रियली के अंदर कैसे Latent image बनती है, ठीक है, वो आज हम डिस्कस करेंगे। Latent image is invisible image produced by the exposure of light or radiation on photosensitive material such as photographic film. That means कि latent image एक इनविजिबल इमेज होती है। इनविजिबल मीन्स जिसको हम अपनी नेक्ड आई से नहीं देख सकते, ठीक है। Produced by the exposure of light और रेडिएशन, जो किसके कारण प्रोड्यूस होती है, जब कोई भी लाइट या फिर रेडिएशन का एक्सपोजर लग जाए। किसको लगे exposure? On photon sensitive material, कोई भी ऐसा मटेरियल जो फोटोन से सेंसिटिव है, सच एज फोटोग्राफिक फिल्म, जैसे कि आपकी फोटोग्राफिक फिल्म, ठीक है। अगर फोटोग्राफिक फिल्म पे लाइट या फिर रेडिएशन का एक्सपोजर लग जाता है तो उस पर एक इमेज बनती है, ठीक है, जिसको हम लेटेंट इमेज बोलते हैं, जो कि एक इनविजिबल इमेज होती है। When photographic film is processed, developed, the area that was exposed darkens and form a visible image. अब ये जो आपकी फोटोग्राफिक फिल्म थी, जब आप इसको प्रोसेस कराते हो, और प्रोसेसिंग के अंदर भी मेन जो प्रोसेसिंग है वो है डेवलपिंग, ठीक है। जब आप डेवलप कराते हो इसको तो the area that was exposed, film का वह एरिया जो एक्सपोज हुआ था, darkens and form a visible image, वो आपका डार्क बन जाएगा, that means black हो जाएगा और विजिबल इमेज क्रिएट करेगा। That means कि आफ्टर प्रोसेसिंग जो आपको इमेज थी वो विजिबल होने लगेगी, ठीक है। That means जो लेटेंट इमेज थी वो अब विजिबल होने लगी आपको। सो लेटेंट इमेज is, इसलिए अपन यह कह सकते हैं कि लेटेंट इमेज एक्सपोज्ड होती है, इनविजिबल होती है एंड अनप्रोसेस्ड अनडेवलप्ड इमेज, ठीक है। लेटेंट इमेज एक ऐसी इमेज है जो एक्सपोज तो हो चुकी होती है बट इनविजिबल होती है, देख नहीं सकते हम उसको, and unprocessed and undeveloped image होती है। ऐसी इमेज होती है जिसकी प्रोसेसिंग नहीं की हुई होती है। अगर हम उसकी प्रोसेसिंग कर देंगे तो वो लेटेंट इमेज आपकी विजिबल इमेज के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो आपका जो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट होता है इसके अंदर जब आप जितने भी रेडियोग्राफ्स लेते हो, ठीक है, किसी भी ह्यूमन बॉडी ऑर्गन की इमेज लेते हो, तो उस वक्त उस बॉडी ऑर्गन के पहले लेटेंट इमेज बनती है, then आप उसको प्रोसेसिंग के थ्रू विजिबल इमेज के अंदर कन्वर्ट करते हो।
इन्हीं सब चीज़ों के बारे में अब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि Latent image को बनने के अंदर कौन से जो आपके फिल्म का जो कंपोनेंट है वो मेन इम्पोर्टेंट है और किस तरीके से उसमें Latent image बनती है। जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया था कि आपकी जो रेडियोग्राफिक फिल्म होती है उसकी जो मेन इम्पोर्टेंट लेयर होती है उसको हम इमल्शन लेयर बोलते हैं, जिसके अंदर आपके सिल्वर हैलाइड्स के क्रिस्टल्स पाए जाते हैं जो कि लाइट और रेडिएशन एक्सपोजर से बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि यही सिल्वर हैलाइड के क्रिस्टल जो इमल्शन लेयर के अंदर पाए जाते हैं, यही क्रिस्टल्स आपकी Latent image बनाने में आपको हेल्प करेंगे। अब ये हेल्प कैसे करते हैं, होता क्या है, आपको मैंने बताया था मैनुअल फिल्म प्रोसेसिंग के वक्त, अपन एक बार वैसे समझ लेते हैं। आपकी जो रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म है, ठीक है, उसके अंदर ए जी बी आर के क्रिस्टल्स है, आप अच्छे से जानते हो, ठीक है। जब उस पर रेडिएशन गिरती है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, या फिर कोई भी लाइट गिरती है तो वो जो ए जी बी आर के क्रिस्टल्स हैं वो आयनाइज हो जाते हैं, that means ions में परिवर्तित हो जाते हैं, A G plus plus B R minus में, ठीक है। ये जो रिएक्शन होती है, इस रिएक्शन के बाद में आपकी जो फिल्म होती है, फिल्म के ऊपर कुछ भी विजिबल नहीं होता, that means film जैसी पहले थी वैसी अब की अब, अगर हम उसको बाहर से देखें तो, ठीक है। बट रियल के अंदर क्या हो गया कि पहले उसके अंदर ए जी बी आर के क्रिस्टल्स थे, बट अब उसमें ए जी बी आर के आयंस है, ठीक है। That means changes हुए हैं उसके अंदर, चेंजेस हुए हैं, that means वहाँ पे इमेज बनी है, ठीक है। और वो जो इमेज है वो आपको दिखाई नहीं दे रही है, उसको आप तब देख सकते हो जब आप उसको प्रोसेस कराते हो। That means यह जो इमेज है यह Latent image कहलाती है, इनविजिबल इमेज कहलाती है। When the film is exposed to X-rays, AgBr in the emulsion gets affected and ionized. जैसे ही आपकी फिल्म एक्सरे से एक्सपोज होती है, जो ए जी बी आर होते हैं इमल्शन लेयर के अंदर सिल्वर हैलाइड्स के जो क्रिस्टल्स पाए जाते हैं वो अफेक्टेड होते हैं और आयोनाइज हो जाते हैं। और इनकी रिएक्शन क्या होती है, A G B R converts into A G plus plus B R minus, ठीक है। After exposure the crystalline structure of emulsion is changes. जैसे ही एक्सपोजर लगा, एक्सपोजर लगने के बाद में जो आपका इमल्शन लेयर है उसकी जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है, that means उसके जो क्रिस्टल्स हैं उनकी स्ट्रक्चर चेंज हो जाती है, because ये जो क्रिस्टल्स थे ये किसके थे, ए जी बी आर के थे, और अब ये क्रिस्टल्स आयोनाइज होके आयंस के अंदर कन्वर्ट हो चुके हैं। That means वहाँ पे उनकी जो क्रिस्टलाइन की जो स्ट्रक्चर है वो बदल चुकी है, चेंज हो चुकी है।
Now this emulsion layer of film contain information of object according to the ionization of AgBr and creates an image on the film which is invisible until processed called latent image. ठीक है, अब ये जो इमल्शन लेयर थी फिल्म की, ये आपको पता है क्या रख रही है, जो आपकी ऑब्जेक्ट जो बीच में आपने रखी थी, ठीक है, एक्सपोजर के और आपकी फिल्म के बीच में, उस ऑब्जेक्ट की सारी के सारी इंफॉर्मेशन ले रही है। कैसे ले रही है? जो आपकी रेडिएशन आएंगी, ठीक है, ऑब्जेक्ट से टकराएंगी, ऑब्जेक्ट से टकराने से क्या होगा, उनकी इंटेंसिटी चेंज होगी, ठीक है, कहीं पे हाई डेंसिटी पार्ट है वहाँ पे वो एब्जॉर्ब हो जाएंगी, कहाँ पे लो डेंसिटी पार्ट है वहीं पे सीधी की सीधी निकल जाएंगी और जाके आपकी एक्सरे फिल्म पे गिरेंगी। अब जो आपकी एक्सरे फिल्म है वहाँ पे जहाँ जहाँ पे उसको रेडिएशन लगेगी वहाँ वहाँ पे ए जी बी आर के क्रिस्टल्स आयोनाइज हो जाएंगे और जहाँ पे नहीं लगेंगी वहाँ पे ए जी बी आर के क्रिस्टल्स आयोनाइज नहीं हो पाएंगे, या फिर जहाँ पे रेडिएशन की इंटेंसिटी कम होगी वहाँ पे ए जी बी आर के क्रिस्टल्स कम आयोनाइज होंगे। That means कि आपकी रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म के ऊपर ऑब्जेक्ट की सारी इंफॉर्मेशन है, बट आप उसको अभी देख नहीं सकते, ठीक है। जैसे जैसे आपका ए जी बी आर का क्रिस्टल आयोनाइज हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपके ऑब्जेक्ट के सारे इंफॉर्मेशन आपकी रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म पे आ चुकी है, बट अभी आप उसको देख नहीं सकते और इसी इमेज को लेटेंट इमेज और इनविजिबल इमेज कहा जाता है। Latent image consist of cluster groups of silver atoms और ions which are chemically charged positive. जैसा कि आप यहाँ पे रिएक्शन के अंदर देख सकते हो कि आपके जो सिल्वर के जो क्रिस्टल्स है उनके ऊपर चार्ज है पॉजिटिव, ठीक है। तो यहाँ पे होता क्या है कि लेटेंट इमेज के अंदर सिल्वर एटम्स के या फिर सिल्वर आयंस हम बोल सकते हैं, सिल्वर आयंस का क्रिस्टल या फिर सॉरी क्लस्टर या फिर ग्रुप पाया जाता है। क्लस्टर मीन्स यहाँ पे गुच्छा, ठीक है, ग्रुप पाया जाता है विच आर केमिकली चार्ज्ड, जिन पे केमिकल चार्ज होता है, that means उन पे चार्ज पाया जाता है और वो चार्ज कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो ऑल ओवर आपका जो लेटेंट इमेज का फॉर्मूला था या फंडा था जो भी फॉर्मेशन का, वो यही है कि अलग-अलग इंटेंसिटी की एक्सरेज आती हैं, सिल्वर हैलाइड क्रिस्टल्स को आयोनाइज करती हैं और एक्सरे फिल्म पे एक इमेज बन जाती है जो कि आपको इनविजिबल होती है, that means visible नहीं हो पाती है जब तक आप उसको प्रोसेस नहीं कराओगे, ठीक है। और इसी इमेज को हम लेटेंट इमेज कहते हैं, ठीक है। लेटेंट इमेज जब आप किसी भी बॉडी की इमेज लेते हो तो जो प्रोसेसिंग से पहले या फिर एक्सपोजर के बाद में, एक्सपोजर के बाद में और प्रोसेसिंग के पहले यही उसका एक टाइम ड्यूरेशन होता है जिस वक्त Latent image रहती है आपकी एक्सरे फिल्म पे। प्रोसेसिंग के बाद में ये Latent image विजिबल इमेज में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। Latent image में होता कुछ नहीं है, आपकी जो इमल्शन लेयर है उसमें जो ए जी बी आर के क्रिस्टल्स है वो आयोनाइज हो जाते हैं, बट ये प्रोसेस आपको विजिबल नहीं होती है। इसको विजिबल करने के लिए इस ए जी प्लस को एक इलेक्ट्रॉन दे के ए जी के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाता है, that means black metallic silver के अंदर कन्वर्ट किया जाता है, जो कि डेवलपमेंट में किया जाता है, ठीक है, और इसको विजिबल इमेज में कन्वर्ट किया जाता है। Now we will discuss about the View Box. अभी अपन ने बात की यहाँ पे Latent image की, ठीक है। अब अपन बात कर रहे हैं View Box की। View Box क्या होता है? व्यू का मतलब क्या होता है? देखना, ठीक है। Box that means a simple box, ठीक है। आपकी जो रेडियोग्राफिक या फिर रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट है वहाँ पे View Box क्या होगा? आप लोगों ने देखा होगा कि जब आपके जो एक्सरेज होते हैं, जब उनको एनालाइज करना होता है, that means देखना होता है कि क्या डायग्नोसिस है, क्या डिजीज़ कंडीशन है, तो आप लोगों ने नॉर्मली देखा होगा कि जहाँ पे View Box नहीं होते हैं, अपन वहाँ की बात करें नॉर्मली, तो आपका डॉक्टर, आपका फिजिशियन, आपका रेडियोलॉजिस्ट क्या करता है कि उस एक्सरे को लाइट में लेके जाता है, ठीक है, और लाइट में ले जाके उसमें देखता है कि इसमें क्या डायग्नोसिस है। बट जहाँ पे आपको View Box विजिबल होगा वहाँ पे आप देखोगे कि एक बॉक्स टाइप स्ट्रक्चर होगी जिसके अंदर डॉक्टर या फिजिशियन उस एक्सरे फिल्म को हैंग करता है, मतलब लटकाता है, उसमें फिक्स करता है, then फिर वो उसके अंदर डायग्नोसिस करता है या फिर उस डिजीज़ कंडीशन को देखता है, ठीक है। तो ये जो बॉक्स है, मेनली जो बॉक्स बनाया गया है, इसका मेन वर्क क्या है? रेडियोग्राफ को देखने के लिए काम आता है, ठीक है, जिससे हम क्लियर इमेज देख सकें, अच्छा डायग्नोस कर सकें, इसी को View Box कहा जाता है। इसके बारे में पढ़ते हैं। It is also known as illuminator, इसको इल्यूमिनेटर भी कहा जाता है। It is an electrical instrument which is use to see the radiograph. यह एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि रेडियोग्राफ को देखने के लिए काम आता है, ठीक है। नॉर्मली अगर अपन विदाउट इसके रेडियोग्राफ को देखेंगे तो हम सनलाइट में या फिर आपका जो लाइट का सोर्स है उसकी तरफ एक्सरे फिल्म को ले जाके हम रेडियोग्राफ को देख सकते हैं, उसके बारे में डायग्नोस कर सकते हैं। View box is high quality X-ray illuminator containing top and bottom film grips on the view box area. View box के अंदर आपकी दो चीज़ें होंगी, एक View Box एरिया होगा और एक टोटल View Box होगा। View Box का मतलब जो आपकी जो पूरी डिवाइस है वो तो आपकी क्या कहलाती है, View Box कहलाती है, और View Box एरिया वो कहलाता है that means कि उस बॉक्स का वह पार्ट जो आपको रेडियोग्राफ को देखने के लिए काम में आता है, ठीक है, तो उसे अपन बोलते हैं View Box एरिया। अब यहाँ पे होता क्या है कि जो View Box एरिया होता है उसके बॉटम में और टॉप में दोनों साइड में ग्रिप्स पाई जाती हैं। ग्रिप्स मतलब हैंगर्स टाइप में स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जिनके बीच में आप रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म को फिक्स कर सकते हो, ठीक है, ताकि अच्छे से आप रेडियोग्राफ को देख सको, ठीक है। X-ray illuminator are available in various intensity option. Intensity यहाँ पे क्या होगी कि जो आपका एक्सरे इल्यूमिनेटर होगा, View Box होगा, ऑब्वियस सी बात है उसके अंदर लाइट लगी होगी तभी तो आप रेडियोग्राफ देख पाओगे, अंधेरे में तो आप रेडियोग्राफ नहीं देख सकते, ठीक है। तो वहाँ पे जो उसकी लाइट होती है उसकी अलग-अलग इंटेंसिटी के ऑप्शंस आपको मिलते हैं। That means आप इंटेंसिटी को इंक्रीज भी कर सकते हो और डिक्रीज भी कर सकते हो, जिससे आप अच्छे से रेडियोग्राफ को क्लियरली विजिबल कर सको। That means अच्छे से रेडियोग्राफ को देख सको, अच्छे से उसकी पैथोलॉजिकल कंडीशन को डायग्नोस कर सको। इन सब कंडीशंस के लिए उसके अंदर इंटेंसिटी के ऑप्शन दिए जाते हैं आपको, आप उनके अकॉर्डिंग उसकी लाइट को कम और ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। X-ray view box provides more clearer image for accurate diagnosis. जो आपका एक्सरे View Box होता है वो आपको बहुत क्लियर इमेज प्रोवाइड कराता है फॉर एक्यूरेट डायग्नोसिस। आप उससे डायग्नोसिस जो आपका होता है वो एक्यूरेट होगा। ऑब्वियसली बात है, क्लियर इमेज होगी तो डायग्नोसिस आप एक्यूरेट ही कर पाओगे, ठीक है। It help physician to see the more brighter, high contrast and more detail of an image. ये फिजिशियन को हेल्प किस तरीके से करता है कि जो आपकी जो इमेज है वो ज़्यादा ब्राइटर दिखाई देती है, उसका कॉन्ट्रास्ट अच्छा दिखाई देता है। कॉन्ट्रास्ट अच्छा होने का मतलब कोई भी दो ऐसे एरिया पास पास के जिनकी डेंसिटी में डिफरेंस है, ठीक है, वो आपको वहाँ पे क्लियरली विजिबल हो जाएँगे, ठीक है। इसी का मतलब है हाई कॉन्ट्रास्ट। जब कॉन्ट्रास्ट अच्छा होता है तो आप अलग-अलग डेंसिटी के पार्ट को अच्छे से डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, और जब उनको आप अच्छे से डिफ्रेंशिएट करोगे तो ऑब्वियस सी बात है कि जब डिजीज़ आप डायग्नोसिस कर रहे हो आप उसको अच्छे से डायग्नोस कर सकते हो, ठीक है।
And more detail of an image, और वो जो इमेज है उसके बारे में आपकी जितनी भी डिटेल है आप उस ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल उसमें से निकाल सकते हो, ले सकते हो। View box are available in various sizes. जो आपके View Box होते हैं वो मार्केट के अंदर अलग-अलग साइज़ के मिल सकते हैं आपको। जैसा कि आपको पता है कि जो आपकी रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म होती है उसकी भी साइज़ अलग-अलग होती है, ठीक है। According to the body part आप अलग-अलग साइज़ की फिल्म्स यूज़ करते हो, तो उसी के अकॉर्डिंग अलग-अलग फिल्म की साइजेस को देखने के लिए आपका View Box है वो भी अलग-अलग साइजेस में अवेलेबल होता है, ठीक है। Colours of view box is white for illuminator. White light is used in the form of bulbs, tubelight and LED. ज़्यादातर नहीं, हम यहाँ पे 100% कहेंगे कि जो भी आपके View Box होते हैं, View Box के अंदर वाइट लाइट सोर्स ही यूज़ किया जाता है। मतलब ऐसे लाइट बल्ब्स या फिर ट्यूबलाइट्स यूज़ किए जाएँगे जिनका सोर्स कैसा हो, वाइट लाइट हो, ठीक है। तो यहाँ पे वाइट लाइट के लिए वाइट लाइट के बल्ब्स या फिर ट्यूबलाइट्स यूज़ की जाती हैं या फिर एलईडी यूज़ की जाती हैं, जिससे उसमें से वाइट लाइट्स निकले, ठीक है। और वाइट लाइट क्या होता है कि जो आपके जो इमल्शन लेयर होती है उसके पास में जो बेस लेयर होती है उसके साथ में अच्छा रिलेशन बना के आपको अच्छी इमेज प्रोवाइड कराता है। इसलिए यहाँ पे हम वाइट कलर यूज़ करते हैं, ना कि yellow colour light. Yellow colour light से आपकी जो इमेज होती है उसमें आपको लाइक फोग लाइक स्ट्रक्चर्स दिखाई देते हैं, ठीक है। इस वजह से केवल और केवल वाइट कलर यहाँ पे यूज़ किया जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है, सिंपल सी बात है यहाँ पर आपका कि एक्सरे View Box क्या होता है, रेडियोग्राफ्स को देखने के लिए काम में आता है। एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस होती है जिसके अंदर बल्ब्स, ट्यूबलाइट्स वगैरह लगी होती है, ठीक है। और इसके अंदर टॉप और बॉटम के अंदर ग्रिप्स लगी होती है, जैसे कि आप ये View Box यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। इसमें केवल और केवल टॉप के अंदर ग्रिप्स लगी हुई हैं, बॉटम के अंदर यहाँ पे कोई ग्रिप्स नहीं है, ठीक है। इन ग्रिप्स के अंदर आप फिल्म को हैंग कर देते हो, ठीक है। इसके अंदर लाइट्स लगी होती है, जैसे आप इसको ऑन करते हो तो आपकी जो रेडियोग्राफ्स है वो आपको क्लियरली विजिबल होते हैं। जैसे कि आप नेक्स्ट इमेज में देख सकते हो कि किस तरीके से रेडियोग्राफ्स लगने के बाद में आपको कितने क्लियर रेडियोग्राफ यहाँ पे विजिबल होते हैं, जो कि आपको जब आप नॉर्मल किसी भी लाइट सोर्स के पास में रेडियोग्राफ को लेके जाते हो तब आपका इतना क्लियरली विजिबल नहीं हो पाता है। Wait for the next diagram.
ये आपका यहाँ पे नेक्स्ट डायग्राम आ गया है। इसमें आप देख सकते हो कि ये एक लार्ज View Box है, ठीक है, जिसमें इन्होंने एक साथ तीन फिल्में लगा रखी हैं, तीन फिल्म्स हैंग कर रखी हैं। जैसे ही आप फिल्म को हैंग करके यहाँ पे इसका लाइट जो होती है, लाइट को ऑन करते हो तो आप देख सकते हो कि आपको कितनी क्लियर इमेज विजिबल यहाँ पे हो रही है। आप सारी की सारी जो भी आपको डिटेल्स लेनी है या फिर जो भी डायग्नोसिस करने के लिए आपको जो भी डिटेल्स चाहिए, आप वो यहाँ पे अच्छे से और क्लियरली प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। Okay, thank you dear.